चलो भाई सब सुबा हो गई है, मस्त नींद आता है भाई, क्या ही बताओं, अभी थोड़े थोड़े थंडी का मौसम आ रहा है ना तो नींद भाई जखकास आता है भाई, और मेरी बोडी तो देखो, भाई दिन पे दिन भाई और तगडी वाली होते जारी है, अच्छी लोग भी आपके लिए काफी प्यारी प्यारी वीडियोस लेके आते रहते हैं मिनी कार की सिरीज की तो भाई साब मिनी कार फिलाल हम लोगों के पास 10 से आई 11 हो गया मेरे को भी सायद याद नहीं है चलो मैं आप लोगों को काउंट करवा ही देता हूं तो भाई साब यहां प लोगों तो पता है एक है गाइज आर बस एक है भाई ट्रैक्टर डीजे एंड एक है भाई अब पिछली बार वाला एपिसोड में हम लोगों ने फायर ब्रिगेड बनाया था तो काइज अब है वह देखो पीछे देखो सिंचान अरे हां फ्रेंकी भी या बोलो बोलो अब आ रहा हूँ आ रहा हूँ गाइस या अब है चौप यार यह 30 कर रहा है देख रहे हो गाइस यहीं पर इसको 30 करने रहता है वैसे गाइस यार काफी दिनों बाद आज धूप निकलिया तो मैंने भी सोचा चलो यार आज नहाही लेते हैं ठंडी ठंडी पानी है अभी स्वि स्विम्ग पूल की देखे और भाई ये देखो शायिसार बहोत इतकड़ा वाला स्विम्ग पूल के उपर हम लोगों ने बना दिया है क्या आपको तो पता ही होगा ऊपर पार्किंग एरिया है ऐन गाईसर नीचे में नहा लेता हो तो यहां से भी हम लोग पारkkिंग इरिया में जा सकते वैसे ये देख सकते हो मैंने आप लोगों से क्या बोला है आपको तो पता ही होगा जब हमारे हो जाएंगे चार लाग सबस्क्राइबर तो हम लोग बनाएंगे एक खतरनाक वाला पार्किंग एरिया जहां पे गाई जार सारी कार्स लगेगी उसके उपर म इसलिए guys आर आप लोगों को support दिखाना पड़ेगा हम लोगों को 4 लाग के जल्दी जल्दी कराना होगा तो 4 लाग subscriber हो जाएंगे तो हम लोग guys आर बहुत ही बड़िया वाला parking area बनाएंगे एरे ठीक है ठीक है कपड़े पहनो और आज की वीडियो से होचो क्या करना है चेक कर रहा था तो काफी सारे लोगों ने बोला था Indian truck बनाने के लिए अरे Indian truck अब हायर लेकिन एक दिक्कत हो जाती है अरे यार क्या अबे इंडियन ट्रक मिलेगी कहां पे अरे सीमियोन के सब पे मिलेगी न अबे नहीं यार वो ट्रक नहीं बेजता है न अरे तो कहां जाओगे अबे वही तो दिक्कत है यार हम लोगों को पता है कहां पे जाना पड़ेगा अरे कहां पे अबे यार एयरपोर्ट पे जाना पड़ेगा वहाँ पे ट्रांसपोर्ट वगारा के ट्रॉक लगे रहते हैं ना वहाँ पे मिलने का भाई कुछ चांस है अरे तो सोच क्या रहे हो चलो चलते हैं अबे हो यार चलना तो पड़े गाई बाई सब क्या लगता है हम लोगों को इंड्रियन ट्रक पहले मिलेगी उसके बाद हम लोग जाएंगे गाईजर आज बेनी के गेराज में मोडिफाई कराने अरे क्यों क्यों बेनी के ही क्यों अबे आज बेनी के गेराज में जाएंगे आज मेरे को मन कर रहा है तो चलो भाईया फटाक से पहले कपड़े चेंज कर लेता हूँ यहाँ पे साथ मीनी कार लगी है और भी आप लोग को पहले दिखा देता हूँ उसके बाद हम लोग जाएंगे गाईज अर बहुत ही बढ़िया वाले जगह पे एयरपोड पे पहले आप लोग यह मेरी मसल्स वगरा गाईस देखो कितनी खतरनाक लग रही है न मेरे चलो अभी फटाक कपड़े वपड़े चेंज कर लेता हूँ उसके बाद हम लोग जाएंगे गाईज यहाँ पहले कपड़े बदल लेता हूँ चलो गाईस जार कपड़े भी मैंने चेंज कर लिए अरे क्या बाते बड़े स्मार्ट दिख रहे हो आज अबे स्मार्ट दिख रहा हो गाईस जार वैसे ये वाली हुड़ी आप लोगों को कैसे लगी मैंने नई नई खरीदी ये आप लोग को ने बताना चलो भाई साथ मीनी कार वहाँ पर लगी आठ भी दिखा देता हूँ आजाओ अरे JCB अबे हाँ जसीबी को अलग रखना पड़ता है न JCB को अंदर रखने का ये की कारन है क्योंकि भाई ये बलास्ट होने का डर रहता है इसलिए बेनी ने बोला है जितना हो सके सारे कार से इसको अलग रखना है इसलिए guys आर हम लोग अपनी mini Indian JCB को अलग रखते हैं ये बहुत ही खतरनाक वाला bulldozer है एरे हाँ यार उठा के पटक देगा आपको अवे तेरो को भी उठा के पटक देगा वैसे guys आर जीतेने भी mini car है ना ये देखने में mini होती है बट यार इसके power जो होता है ना वो बड़ी-बड़ी चीजे हटा सकती है आप लोगोंने JCB वाली वीडियो देखा होगा तो बड़ा भाई इसने बड़ी-बड़ी car को पल्टी कर दिया था mini होते हुए भी तो जाके आप लोग वो वीडियो देख लेना जिसमें हम लोगोंने गाईजर mini tractor से भी क्या किया था mini ये JCB से ही भाई साब एक गड़ी को पलट दिया था तो चलो गाईजर चलते हैं आज का पहले बहुत सारा काम निपता आते हैं आपको मिलते हैं ये JCB को अलग रखना ही पड़ता है कुछ दिक्कत हो जाती है मतलब बेनी ने बोला है कि उसको अलग ही रखना इसलिए गाईजर हम लोग उसको अलग रखते हैं ये सारी हमारी mini car 6 ये हाँ पे 7 हो गई 8 JCB गाईज हो गई और 3 बाहर है तो आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ टोटल 11 अभी फिलाल है तो चौप यार हम और सिंचन जा रहे हैं थोड़े बाहर तू देखबल कर लेगा ना घर की औरे यो कलुआ टेंशन न ले एक स्वीगी से जो मैटो से कुछ मेरे को अडर कर दे अबै स्वीगी से भी करना है जो मैटो से भी करना है भाई क्या कितना खाएगा सिंचन अरे कर दो कर दो कार की देखबल करता है न ये अबै हाँ यार कर देते हैं भाई क्या खाएगा वैसे पास्ता बर्गर पीजा चौमिन भाई कोल्डरिंग वोल्डरिंग और यार कलुआ मेरे लिए मस्त एकदम बड़ा साइज का एक फार्म हाउस का पीजा चाहिए सिंचन इसको भाई लोटरी लग गई क्या तेरी इतनी बड़ी बड़ी पीजा खाए अरे कहा जा रहे हो अब यार चल इसके लिए पीजा भी ओडर करना है न तो भाई रास्ते में है न एक सौप तो उसको बोल देंगे कि भाई पीजा भीजवादे मेरे सौ घर पे तो चलो बाहर चलते हैं अंदर आप लोगों को गाईजर मैंने दिखाए कितनी कार अरे कितन 12 मीनी कार है एंड आज हम लोगों ने सोचा है एक और बनवाने के लिए तो भाई सहाब काफी ज़्यादा एकसाइट मेंट वाला यह वाला वीडियो होने वाला है अरे यार इंडियन ट्रक ही बननाना कोई और नहीं अब हाई ट्राइब करेंगे वैसे गाईजर अब यह क् चॉप का दोस्त ठाना अरे क्या होगी इसको सोया है की मर गया भाई पता नहीं यह रात में ऐसे सोया सोता है रहते हैं यह गया बयं कर ने हैंड लगों बनलारों को भाई च्ल करने कर सकते और चॉप के नहीं अ अब वही तो चलते है guys अर फटाक से उसके लिए पहले एक burger order करते है वैसे सिंचन तू भी pizza खाएगा क्या अरे नहीं नहीं मेरे को इतना नहीं खाना मैं सुबा का नास्ता कर लिया हूँ क्या बात है तू सुबा का नास्ता कर लिया है चल कोई बात है नहीं मैं खा लूँगा और order भी दे दूँगा भाई चौप के लिए वो घर पे जाके पहुचा देंगे फामा उसका एक बड़ा वाला पीजा ठीक है अरे हाँ लार साइज वाला अब ठीक है लार साइज वाला ही चौप को दे देंगे चलो गाईज जार इधर यह जादा दूर जाना नहीं है यह रहा भाई साब पीजा बर्गर यहां पे बहुत बड़िया बड़िया मिलता है आप भी आना कभी लॉस अंटोस में ना तो भाई यहां का पीजा जरूर ट्राई करना यह वाला 200 पे भाई तकड़ा वाला पीजा मिलता है तो भाई यह रहा इसका लोकेशन में आप लोगों क्या ही बताओ यह देखो गाईज जार वाई टी एफ लिखा है ना अरे वो वाई टी एफ नहीं है कुछ और है क्या बात कर रहा है अरे हाँ वो सब छोड़ो यह देखो यहां पे है अबे हाई तो गाईज यार आप इस वाले चौक पे आओगे ना तो भाई यहां पे लिखा होगा तो भाई यहां पे आ सकते हो ठीक है एरे चलो वो सब छोड़ो खाने चलते हैं आजा जाएज चलते हैं फटाक से बर्गर खाते हैं एंड भाई कुछ ओडर भी कर देंगे और भाई चलो अंदर चलते हैं जाएज जार बर्गर खाके मज़ा आ गया एरे यार कितना खाया अबे यार मैंने तो बहुत तकड़ा खाया एंड भाई सब मचा ओबे वो कौन सी कर जा रही है एरे कौन सी अबे ये देख भाई गाईस जर ये वाली कर आप लोग देखो वैसे एंड भाई क्या खतरनाक लग रही है यार भाई सब देख रहा है सिंचन अबे यार क्या लाजवाव लग रही है वैसे गाईस जर मैं इसमें बैठना चाहूँगा भाई देख सकते हो आप लो कितनी प्यारी लग रही है ओ भाई सब गाईस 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 ये वाली कार आप लोग देखो अबे अपनी कार छोड़के जा रहे हो अबे कोई दिक्कत नहीं है इधर ही तो रहेगी चलो गाईस जर ये वाली कार आप लोग बताना कैसी लग रही है मेरे को भाई क्या special feel दे रही है अबे इसको mini बनाओगे अबे नहीं यार mini बनाना होगा भाई ट्रांसपोर्ट का जहां पर सारा काम होता है न उधर मिलने का चांस रहता है तो भाई एयरपोर्ट के अंदर जाना पड़ेगा कैसी भी करके अरे यार चलो तो सोच क्या रहे हो अबे हाँ यार मैं वही ट्राइब कर रहा हूँ उधर जाके ले सकते हो तो चलो गाई जार इंडियन ट्रक हम लोगों को लेना है तो उसके लिए हम लोगों को एयरपोर्ट पे जाना पड़ेगा तो चलो भाई यार फटाक से पहले पहुशते हैं एयरपोर्ट पे एंड भाई इंडियन ट्रक खोज के उसको भाई लेके आ बनाएंगे जो कि गाइजर इंडियन लोडी की तरह होती है अर्य हाँ ऐर टाटा की इंडियन ट्रग काफी प्यारी लगती यह टाटा की इंडियन ट्रक तो चलो गाइज जार देखते हैं एयरपोर्ट के जाने का रास्ता ओपन है या नहीं अरे यार वहाँ पे तो पुलिस वाले खड़े होते हैं अब पुलिस वाले से क्या डर ना उनसे बात वात कर लेंगे कुछ पैसे वैसे देखे नेगोसियेट कर लेंगे और भाई साब काम हो जाएगा अरे क्या बात कर रहे हो हो जाएगा काम अबै हाँ यार काम तो हो जगा वैसे गाईजर यहाँ पे दो दो पुलिस वाले खड़े हैं फ्रॉंट गेट पे ही सिंचन बात करेगा क्या तू अरे नहीं नहीं मैं ते नहीं करूंगा अबै तू नहीं करेगा चलो गाईजर मैं बात करता हूँ यहाँ पे भाई दो दो पूलिस वाले हैं वैसे इस बाई बंदे से बात करता हूं हलो सर यार हम लोगों को अंदर जाना था क्या आप एरपोर्ट में हम लोगों को घूमने जाने के लिए पर्मिसन दे सकते हो क्या अरे कहां से आ गई हो एयरपोर्ट पे कौन घुमता है ये सोट गन देख रहा हो सारी की सारी गोलिया तुमारे माथे में उतार दूँगा पहली फूर्जत में इदर से निकल लो अबे भाई सीन चन ये तो कुछ जादा ही गाईस अरे यार उससे पूछोगे क्या है अबे यार वो भी थोड़ा को अंदर जाना था इसे घूमने फिर्ने बड़ी बड़ी पेलने का मेरे को काफी सोक है मेरë साथ यह पांts साल का चोटा भड़ा बच्चा भी आ एक आप मेरे को अंदर? ले जाने दोगे क्या अरे तेरे को समझ में नहीं आता बड़े साहब ने बोला तो अभी क्या अभी तेरे को बॉटक के इधरी बहुत मार मारूंगा या जेल में डाल दूँगा पहली फूरसत में निकल लो तुम दोनों अबै भाई यह तो जेल में डालने की बात कर रहा है अबै कोई भी डाल सकता है वैसे यहां पे बंदे अबै यहां पे भी दो पुलिस वाले है क्या बोल रहा है इससे पूछे अरे इससे नहीं पूछो यार यह तो और नहीं बोलेंगे अबै यार वैसे अगर हम लोग एयरपोर्ट के अंदर जाने का रास्ता खोज ले तो काम हो सकता है भाई इसके उस पर कैसे जाएंगे अरे पता नहीं अबै रास्ता तो जरूर होगा एयरपोर्ट के अंदर जाने का वैसे काईज यार यहां से तो जा सकते है ना अरे हाँ हाँ यहां से जाने का तो रास्ता है अबै हाँ यह तो जेट पैक है अरे यार इसका पेट्प कुझ पैक है भाई एक तु चला ले एक मैं और एक को छोड़ देते और किया बात कर रहा है तेरे को उडाने नहीं आता अरे नहीं और यह तो एक काम करना तु मेरे पेट पे बैड़ जा यह पेट को पकड़ के बैड़ या मैं उडा लूगा और अंदर डाने अफिस जादा भारी है यार पाम साल का देखने में लगता है लेकिन भारी है तुँ अरे यार वो सब छोड़ो बीच वाले ले चलो अबे नई बीच वाला मेरे को अच्छा नहीं लग रहा वैसे ये ब्राउन है ये थोड़ा सा हलका रेड है ये पूरा रेड है चल यार ये ले चलते है अरे यार चलाने तो आती है न आपको अबे तु टेंसन है हूं तो भाई आराम लाएगे का में और आटा ये लगते है ना तू इस से कुछ बैठा है ना इसलिए ऐसा कुछ हो रहा है ठीक है तु उतर जा फटाक से अरे यार तु मैं कैसे जाओंगा अब एक काम करना भाई तु इस वाले रास्ते से आजा देख ले भाई इधर से कोई तो कोई रास्ता होगा मैं उड़के चला जाता हूं तु पीछे से आज याना गाई यार हम लोग फिलाल आचुके हैं और नहीं सकते हो कैसे चलरीय है यार मेरे को लिए-जलो अबै यार मेरेको डर लग रहा है लेकिन गाय यूसार ये देख सकते हो ये वाली भाई कितनी खतरनाग जीट है और भाई जेठ पैक से हम लोग अंदर अजीके हैं यह यह जेट पैक वैसे गाइज यार पता नहीं अभी तक मेरे को कहीं पर दिखाई भी नहीं दे ठीक थोड़ा और आगे जाना पड़ेगा एंड भाई छास इंचन अरे यार बोलो अभाई कॉल पर रहें आवसे गाईज जयर सिंचन तू अंदर आ रहा है अरे हाँ मेरे को एक रास्ता तो दिखा अबर ठीक है बहुत अंदर राजा वैसे अभी एक भी ट्रक दिखा इनी दे रही है अरे क्या बात कर रहे हो प्लेग चुरा लो ओभाई प्लेग भी यह वैसे प्लेग को मिनी बना सकते है क् सिंचन अरे हां अब आ रहा है अरे मैं तो आ गया अभी यह तो लेंड रोने का नामी निले रहा है ओ भाई मेरे को खूदना पड़ेगा गाइज यह पर अपर इतनी सारी मिली है अरी यार कौन सी चोरी करोगे अब यहां पर तो काफी तगड़ी तगड़ी वाले ट्रॉक है यह अरे यह अरे यह ऑले और यह यह तेल टंकी वाला है बट यार मेरे को इंडियन चाहिए थी यहां पर गाइज ट्रांसपोर्ट में कितनी खतरनाक खतरनाक वाले ट्रॉक ए यहां पर आ लोग लोग देख सकते हो ये बट यह इंडियन नहीं दिखाई दे रही है वैसे गाईजर सामने प्लेन नजार आ रहा है भाई अरे प्लेन को बनाओगे अबे नहीं यार प्लेन को कौन बनाएगा गाईजर यहाँ पे मेरे को बैट ट्रक चाहिए भाई और भी है क्या भाई इधर आके देखते है भाई इधर आजा अरे उधर क्या होगा अरे यार कहा हूँ अबे यार यह बंदा फैले यहां पर है वैसे मैं इससे बात करता हूँ अलो भाई साब यह टाटा वाली ट्रक किसकी होगी और कौन है रहे तुम भाली फूर साथ में निकल लो तुम अंदर कैसे आ गए अगर कोई भी ट्रक को हात लगाया तो इधर ही काट के रख दुंगा अब। यह तो कुछ जादा ही गुस्सा कर रहा है अब यार बैट तो तू आगे से तो हम लोग जा नहीं सकते हैं आगे पुलिस वाले हैं भाई सब यह देखो टाटा ट्रक भाई इंडियन टाटा ट्रक यह लोरी भी बोल सकते हो बट यार क्या खतरनाक लग दी है हम लोगों ने गाई जार इसको भाई निकाल लिया अभी किसी को कानो कान खवर नहीं लगी है कि हम लोग भाई टाटा की ट्रक लेके भाई इधर से निकल चुके है तो गाई जार चलो चलते हैं गाई जार यहां पर भी आस अब यह तो गेट ओपें हो गया अभी यह भी अभी यहां से नहीं जा सकते तोड़के नहीं जाएंगे वैसे गाई जार फाइपनलि हम लोग लोगों के लिए श्पेशल गेट ओपें हो गया एंड फाइनली यार हम लोगों ने चोरी कर लिये टाटा की ट्रक वो भी एयरपोर्ट से भाई ये काफी बड़ी है यार ये वैसे छोटी हो जाएगी न अरी हाँ यार बेनी भाई ये कर देंगे न अब हाँ यार बेनी के हाथ में सब कुछ कर देता है काईजर ये से देख सकते हो कितनी बड़ी ट्रक हम लोगों ने काईजर ले ली है अब बार ये इस वाले ट्रक को भाई साब छोटा करने की इसके सामने ये छोटी छोटी गाड यार ओ भाई क्या कर रहा हूँ मैं अरे अरांग से चलाओ अब यार बस भी इसके सामने चोटी है ना वैसे सिंचन ये इतनी बड़ी ट्रक है ना कि इसमें भाई मीनी कार पूरी आजागी अरे लड़ मत जाए देखना अब नहीं यार ये ओभर व्रीज से कुछ नहीं होगा कहले है देख सकते को क्या देख लिए काफिा बड़े ट्रक है तर्फं मेंल को लगता है ना ये लौशंटस का सबसे बड़ा वाला ठ्रक होगा अरे हां यार Indian Truck है ना देख भाई Los Santos की नहीं छोटी छोटी ट्रक है जा रही है और उसके सामने ये कितनी बोडी ट्रक है Grandpa ज्रो composed ये कहे देखे-डलो शलते है लोई पर देखे-डलो वाई बम जो ब से आज़ो ईसको बोलते है कि भाई ने तुझऀस को छोटा बना दे क्याने कि मिनी बना दे यहां यार चलो छले चलो चौर्थ यार बे नी का गेराज यह रहा और भाई उदर से जा चल जायेगा न अरे कहां जा रही हो इसके आगे तो इतनी सारी गाड़ी यह लगि यह इदर तो जाई नहीं पाएगा वैसे वाई लगता है आज बेनी के गेराज में काफी जादा भीड है एरे क्यों होगा ऐसे अब पता नी यार वैसे उदर से काफी सारे कास दीख तो रहे थे ओ भाई देख रहे है से इंचन एरे हाँ यार इतनी सारी कार्स अबे ये बेनी के ये ट्रक अरे मेरे को क्या पता अब यार यह भी दिक्कत ही हो गई गाइज यह इतनी बड़ी ट्रक है थोड़ी सी दिक्कत तो होईगी देख सकते हो आप लोग लेकिन यार जैसे तैसे करके तो मैं अंदर इसको लेगे चला जाँगा ओ बाई यह पूरी अंदर जा भी नह एक दो नहीं भाई टोटल एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नौट मतलब 10 11 कारे हैं देख सकते हो आप लोग एंड गाइजर अंदर भी थी ना अरे हां देखो देखो कितनी है अब हां यार भाई साब इतनी ज्यादा सूपर कार है सारी के सारी देख रहा है अरे हां यार इतनी सारी काश वैसे बेनी के गेराज में कर के नहीं है और बेनी दिखाई भी नहीं दे रहा है आरे पता नहीं किदर अबे यार उपर सायाद जाके देखना पड़ेगा बेनी लगता है अरे बेनी भाई और कौन है भाई कौन है अभे भाई मैं फ्रैंक्लिन आय은 बाई उड़ जया यार अरे फ्रैंकलिन सोने दो यार अभे उड़ जया भाई तेरे से अरजेंट का में वै 어떻게 इतना आराम क्यों कर रहा है ओर यार कितने दिनों से मीनी कार बना रहा हूं थक गया हूँ अबे भाई कितने सारे लोग मीनी कार बनवा रहे अरे जल्दी नीचे आजा मैं एक और नया प्रोजेक्ट लेके आया हूँ देख ले भाई साब भाई काफी ज़्यादा बना रहे लगता है ये वाली है देख ले भाई आजा नीचे भाई जल्दी आजा यार अरे क्या वड़िया सो रहा था मैं बेनी अराम से सोया करता है अपने गराज में और ये उठा दिया चलो कोई बात नी अरे फ्रैंकलीन कौन सी कार अरे यार ये इतनी बड़ी ट्रक लेके आया है क्या अरे फ्रैंकलीन ये ट्रक तुमारी है क्या अरे हाँ बेनी भाई इसी को तो मीनी बनाना है अरे यार पहले से ही इतनी सारी कारे पेंडिंग में पढ़ी है और तुम ये वाला लेके आ गए अरे यार भाई काफी ज़्यादा लेकिन तुम तो मेरे इतने अच्छे दोस्तों तुमारा काम तो जल्दी करना पड़ेगा ठीक है यार करके तुमारा सबसे पहले तुमारा ही करूँगा जाओ तुम घर या बात है भाई सबका काम पेंडिंग में डाल के मेरा काम करो के अरे हाँ फ्रैंकलिन ठीक है यार जाओ त्राइ करता हूं एसको जल्दी काम खदम करने के लिए ठीक है गाइस भी ट्रक टाटा की है आपको तो पता यह आगे आप लोगों ने देखा यहां यह जादा भी यह लोगों भी है और उपर ओल इंडिया परमिट लिखा भी है गाइस देख सकतो कितनी बड़ी यह वाली ट प्रताव iASA और यह इतनी खासी नहीं है लेकिन वुह ही वाली सब्सक्राइब कितनी खतरनाट है यह सेम तूझे मोडल मिरें को सब्सक्राइब कर लो जब से घर चलते हैं घर से घर छलते हैं देख सकते हैं आपके हैसे उपर के साइड में सब्सक्राइब तो यह वाली car guys चलाके तो मसा आने वाला है तो चलो कॉच्छ दे दिया हम लोगों ने भी बơnры अने के लिए और यार बनातो देगा न मीनीटड अबए यार उसने श्री वह बना दी हैंडी इसीनी सारी evaluate अंदी डिकत नहीं और वह सब कुछ कर देता है तो चलो गाया जार मटटाक से चलते हैं और देखते हैं तो तो टेकर रहे होंगे तब तक उनके घर खाना खाएंगे तब तक हमारी मीनीकार बनके रेडी हो जाएगी एंड आप लोगों को हम लोग दिखाएंगे तो भाई फटाक से 4 लाख लाइक कराना है आप लोगों तो यादी है क्योंकि हम लोग 4 लाख लाइक पे एक तगड़ी वाली भाई साब हम लोग बनाने वाल है पार्किंग एरिया मीनी कार्स के लिए यार हो जाएगा कोई टेंसन नहीं है अब हायर हो तो जाएग आई तो चलो गाई जर फटाक से पहुंचते हैं और आप लोगों के लिए एक भाई सब सर्प्राइज भी है अरे क्या क्या अब कुछ नहीं यार ऐसे मैं मजाग कर रहा था चल फटाक से पहले मिस्रा जी के घर खाना खाना है और उसके उतने देर में हमारी सारी मीनी कार भी आ जाएगी और भाई साब हमारे घर में देख बल करी रहा होगा ये रहा हमारा घर और ये रहा मिस्रा जी का घर चलो फटाक से चलते हैं चलो गाईजर चलते हैं मिस्रा जी के घर खाना खाएंगे टाएगए और जूलस्ड जाएगी थांक्यू मिस्स रजी आपने एकदम जबरजस्त खाना बनाया है थांक्यू थांक्यू औरे फ्रैंक्लिन ऐसे ही हमारे घर आते रहना ठीक है आप भी हम लोग भी आपको इन्वाइट करेंगे तब बनाएंगे ठीक है ठीक है बट बनाओगे क्या अब छोड़ यार अब इनक यार उसने कॉल भी नहीं किया चल यार चल देखते है और बेनी आ गया होगा साइद भाई लेट तो होई गया अभे बेनी तो आही गया है अरी यार आसे बात करने पड़िए और बेनी तुम आगे और मेरे को बताय मेरे बिनी और वक्क्रीन कब से डोर बेल बजा रहा हूं कोई सुनने का नाम ही नहीं ले रहा है अरे यार हम लोग तो बगल वाले मिसरा जी अगर खाना खाने गए ते वैसे ट्रक बन गई है न अरे हाँ यार इसमें भी थोड़ा सा रिस्क है ये थोड़ी सी हवा में चलती है अबे यार ये बड़ी बड़ी कारों के साथ यहाई दिक्कत होती है वैसे बस में थोड़ी सी दिक्कत आई थी यह तो सही थी हाँ यार चल कोई बात है नहीं हम लोग एडज़स्ट कैसे भी कर लेंगे ठीक है तुम्हारी कार वह बगल वाले मिसरा जी की घर में पारकेश अब यह क्या कर रहे भाई इनको छोड़ने मत अब नहीं नहीं जाने दे यार खून- खरभान आणि सब्सक्राइब करो क्यों कि यह रहिए चलो हमारे जेनके गेमर चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि यहीं पर सब खतरनाक वाली वीडियो आती रहती है चलो मैं फटाक से गेराज जाता हूँ और अपने अपने काम में लग जाता हूँ गाइसर अब बारी है इस वाले बॉक्स को ओपेन करने की एरे यार हमारे पास इतनी सारी कार्स होते जार ये कुछ करो अबे क्या करना है एरे पारकिंग एरिया भी बनाना है अबे वो तो बनाएंगे चार लग सब्सक्राइबर स्पेसल है वो एंड गाइसर अब इसको ओपेन करना है एरे तो ओपेन करो और क्या अबे हाँ यार चलो गाइसर फटाक से इसको ओपेन करते हैं भाई साब सिंचन अबे यार ये तो बहुत खूब सुरत देख रहा है अबे वही तो गाइसर ये देखरो भाई अब तक कि सबसे बेश्ट मैं बोल सकता हूँ अबे यार कितनी प्यारी है न अबे वही तो गाइसर ये देखो कितने छोटे छोटे टायर है एंड गाईस यार ये मेरे साइस से भी छोटी है पहले तो ये इतनी बड़ी ट्रक थी कि भाई मैं आप लोगों को बता नहीं सकता एंड अब भाई इतनी बड़ी हो गई है अब चला के भी दिखा दो अब यार भाई अब तो चलाना भी है गाइस अब चलाने में काफी ज़्यादा मसा आएगा तो चोलो इसको कनेक्ट करते हैं अपने इंटरनेट से इंटरनेट ने ब्लूतुथ से एंट चलाते हैं भाई साब क्या लग रहा है अरे यार यह तो अबे हाँ यार इसकी स्पीड भी बहुत ज़्यादा खतरनाक है वैसे एंट इतनी बड़ी बड़ी ट्रक को छोटा करना मामली बात नहीं है बहुत ज़्यादा मेनद से हम लोग ऐसे ऐसे ट्रके पनाते हैं बड़ी बड़ी भाई देख रहा है वैसे गाइस यार लंबी गाइस यार हम लोग इसको ओफ रोडिंग में ले जा रहे हैं यह भाई बहुत अच्छे तरीके से पार कर जा रही है किसी भी मुसीवत वाले राखते पर यह देख अब यह तो लड़ गई अरे नहीं नहीं ऐसे थोड़े अब यार यह सम नहीं टोड़ पा रही है वैसे अ अब हाँ यार क्या खतरनाग बनाया है बेनी ने अब ऐसे इसको रखेंगे कहां अरे गराज में ही घर में जाएगी नहीं अब हाँ यार घर में तो गाइस यह वाली कार जाएगी नहीं इसको हम लोग रखेंगे वहीं पर ठीक है अरे हाँ यार गराज में ही अब हाँ यार और यह वाली कार आप लोगों को कैसी लगी, कार बोल सकते हो, मिनी कार, मिनी इंडियन ट्रक, गास, पहली बार यूटुब पे, मिनी इंडियन ट्रक आगई है आप लोगों के लिए, गास देखो, टाठा लिखा है, और इसमें थोड़ा मोडिफिकेशन भी कर दिया, आंख व यहां पे लगाते हैं एसे कुछ इस तरह से चोलो भाई सब हमारे कलेक्शन में 12 वी कार मिनी इंडियन ट्रक आई है देख सकते हो क्या प्यारी लग रही है यहां पे बड़ी-बड़ी कारे है और हमारे जो घर की अंदर छोटी-छोटी कारे हैं जैसे भी काम लोगोंने में रखा है यह वाली चीज खाई छोटी लग रही है इसको भी कहीं पर रखाएंगे क्योंकि यहां पर बड़ी-बड़ी चार कारे आ सकती है मिनी कार और घाइस काफी खतरनाक लग सकती है भाई देख सकते हो आप लोग है ना मज़ा आ गया इतनी सारी मस्त मस्त कार देख मज़ा आ यह वाली कार देखे यह यह जैसी मेरी तो गया यहां पर लगती है यहां व्यद्र करें फजसे का मजख तो हो गई है और कुछSON सकते हैं अरे हां कुछ तो डाल जी सकते हैं वही तो यहां पर इतनी सारी हो गई है भाई मज़ा आगया देखके अरे हां चलो चलो गाइजर पांच हजर लाइक मिनिमम बनता है इस वाले वीडियो पे क्योंकि हम लोग इतना मेहनत करके यह वाली वीडियो बनाए है न वाई यह वाली चीज़ बनाने में काफी मैनत लगी है, मीनिकार बनाने में बहुत ज़ादा मैनत लगती है, आप लोगों के सपोर्ट आ रहा है, तो हम लोग भी आपको सपोर्ट को 4 गुना कर रहे हैं, तो आप लोग भी फटाक से चैनल को सबस्क्राइब करके चार लाग कर दो क्योंकि बहुत ज़्यादा करीब है एंड गाइजर चलो मैं आप लोगों को और भी नीचे दिखाई देता हूँ वैसे आप लोगों ने देखे लिया फटाक से लाइक कर देना इस वाले वीडियो को और गाइज चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना एरी हाहा सब कर देंगे सब कर देंगे एंड गाइज जर हमारी ये सारी रही कार्स की कलेक्शन यहाँ पे इतनी सारी जो कि आप लोगों को काफी ज़्यादा पसंद आती होगी तो guys दर मज़ा आजाता है आप लोगों के लिए ऐसे सी वीडियो लेके आके वीडियो guys दर आपको पसंद आयागा तो लाइक कर देना चैनल पर आपने हो तो सब्सक्राइब कर देना बैल आइकन को guys दबा के और नो डिपीकेशन को विजिट कर देना क्योंकि यहाँ पर हमेशा की तरह latest वीडियो देखने को मिलते रहती है चलो भईया जै ही जै भारत मिलते हैं आपको next वाले खतरनाक वाली एपिसोड में